What's up guys, welcome back to my channel, this is Rickky Thakur. चलिए बात कर लेते हैं बिग बॉस के कल के एपिसोड की। कल था Weekend ka vaar का संडे वाला एपिसोड, जहां सलमान खान नहीं थे और सलमान खान की जगह सिद्धार्थ शुक्ला ने ली हुई थी। और वाकई में आपको बताऊं कि एपिसोड बहुत ज़्यादा बोर कर देने वाला था। जी हाँ दोस्तों, सलमान खान का जो क्रेज़ होता है, ऑडियंस जो सलमान खान को देखने के लिए आई होती है, वो सिद्धार्थ शुक्ला को बिल्कुल भी शायद उस काबिल नहीं समझती। और क्योंकि हम लोग एक्सपेक्टेशन कुछ कर रहे होते हैं और हमारे सामने आ कुछ और जाता है। यही दिक्कत थी शो की कि हमें बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा था Weekend ka vaar पे जिस तरीके से सवालात किए जा रहे थे या फिर जिस तरीके से क्वेश्चंस ऑडियंस कर रही थी और सिद्धांत उनको खींच रहा था, वो थोड़ा सा अटपटा लगा देखने में। हालांकि सवाल सभी के ठीक ही थे, अभिनव से जो पूछा, राहुल वैद्य से जो पूछा, सोनाली से जो पूछा, लेकिन कुछ खिंचा हुआ एपिसोड मुझे नजर आया, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया चीज़ों में। और जिस तरीके से घर में राघव और भारती के हस्बैंड की एंट्री भी हुई और रश्मि देसाई और टीना दत्ता भी आई हुई थी, लेकिन फिर भी शो बहुत ज़्यादा फीका नज़र आ रहा था। घर में आ, कुछ भी लोग बोल रहे हैं, सलमान खान के टाइम पे कभी भी आ, इतने लोग एक साथ पड़पड़ नहीं करते हैं। एक्चुअली बहुत ज़्यादा अजीब तरीके से शो में प्रेजेंटेशन हो रही थी। अगर राखी की बारी है तो राहुल बीच में बढ़ बढ़ के ये जा रहा है, अर्शी बीच में, अर्शी तो हर जगह बोले जा रही थी, इतना ज़्यादा एडवांटेज वो ले रही थी। और देवोलीना और निकी दोनों ने एक दूसरे को बोलने का मौका ही नहीं दे रही थी। मतलब ऐसा खिचड़ी पका हुआ था कि ऐसा लग रहा था कि हम शो क्यों देख रहे हैं। Weekend ka vaar ये होता है कि सब एपिसोड मिस कर दो, लेकिन Weekend ka vaar episode miss मत करो। लेकिन इस बार ऐसा लग रहा था कि यार मतलब इतनी खिचड़ी पकी हुई है कि बीच में छोड़ के उतर जाओ, पता तो है सोनाली ही बाहर होगी, तो ऐसा वाला रिएक्शन हो रहा था। तो फाइनली सोनाली बाहर हो गई। मुझे इसमें कोई सरप्राइज नहीं हुआ, कोई मतलब ऐसा वाला चीज़ नहीं अंदर से आ कि अरे ये क्या हो गया। तो उसके बाद घर में फिर से वही लड़ाई झगड़ा, फुटेज लेने की कोशिश अर्शी द्वारा की जा रही थी, वो भी साफ दिख रहा था। तो राखी सावंत भी बीच में इमोशनल हो गई थी because विकास गुप्ता ने फालतू का ड्रामा क्रिएट किया हुआ था। तो मुझे ऐसा लग रहा था कि कल का एपिसोड जितना ज़्यादा आर्टिफिशियल लगा, अगर सलमान खान शो से निकल जाता है तो जो टीआरपी आ रही है वो भी बंद हो जाएगी और शो बहुत ज़्यादा हद तक बोर हो जाएगा। तो that's it, कल के शो में कुछ खास था नहीं। और आज जो मंडे है, नॉमिनेशन की प्रक्रिया होगी, देखते हैं घर वाले कौन किसको नॉमिनेट करता है और उसमें से ही लोग बाहर जाएंगे। Let's see क्या होता है। और इसी तरीके से मेरे साथ बने रहिए। आज का मैंने आपको कल का अपडेट दे दिया है, आज का अपडेट मैं आपको कल दूंगा। और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर लाइक आता है, क्योंकि मुझे बिग बॉस लाइक नहीं आ रहा तो आप मेरे वीडियो को क्या लाइक करेंगे। तो शेयर करना हो तो कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना हो तो भी कर दीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, भगवान के भरोसे तो चल ही रहा हूँ, तो चलता ही रहूंगा। Thank you, thank you very much.